Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम ये Stanza सॉल्व करेंगे। ये 2024 के पेपर में class 12th में पूछा गया था। सेट पेपर का नाम है 316 DY, ठीक है ना। 316 DY अलग-अलग सेट पेपर होते हैं, तो ये 316 DY में पूछा गया था 2024 में। और ये है 6 मार्क्स का, इसमें 3 क्वेश्चन हैं और एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का है, यानी कि 3 टू जा सिक्स, सिक्स मार्क्स का ये पूरा Stanza है। पोएम का नाम है a thing of beauty, इससे लिया गया है, ठीक है। तो आपको जब पूछा जाता है तो पोएम का नाम नहीं दिया होता है, केवल क्वेश्चन दिया रहता है कि इसका मीनिंग लगा के और इसके जो क्वेश्चंस हैं उसका आंसर देना है। तो हम इसका पहले अर्थ लगाएंगे। A thing of beauty is a joy forever. A thing of beauty यानी कि सुंदरता की वस्तु। Is means होती है अ जॉय, एक खुशी, एक आनंद। फॉर एवर मीन्स हमेशा के लिए। तो इस पूरे का अर्थ यह होगा कि जो सुंदरता की वस्तु होती है, a thing of beauty होती है, वो हमेशा के लिए हमें आनंद देती है या खुशी प्रदान करती है। अब सुंदरता की वस्तु क्या होती है ये आगे के जो Stanza है उसमें दिया हुआ है। हमें केवल ये इतना सा Stanza है, इसमें इसके बारे में कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है। तो जितना दिया होगा हमें उसी, उसी को लेकर के ही हमें आंसर देना पड़ेगा। It's loveliness increases, इसका, it's means इसका, लवलीनेस यानी कि प्यारापन, और इंक्रीजेस यानी कि बढ़ता है। तो इसका जो प्यारापन है या लवलीनेस को बोल सकते हैं सुंदरता, वो बढ़ती है, बढ़ती जाती है। सुंदरता की जो वस्तु होती है उसकी जो लवलीनेस है वो बढ़ती जाती है। It will never pass into nothingness. It means यह, यह मतलब ये a thing of beauty के लिए प्रोनाउन आया है it. Will गागी के, नेवर मीन्स कभी नहीं। पास इनटू nothingness का मतलब होता है लुप्त हो जाना या समाप्त हो जाना, ठीक है ना। नथिंग, जैसे नथिंग मीन्स होता कुछ नहीं, तो इस पूरे का अर्थ है लुप्त हो जाना या डिसअपियर होना। तो ये कभी भी लुप्त नहीं होता है। इसका जो प्यारापन है, इस, इसकी जो सुंदरता है सुंदर वस्तु की, वो कभी भी, अ, लुप्त नहीं होती है, ख़त्म नहीं होती है। But will keep a bower quiet for us. But परंतु, will गाइए, कीप मीन्स रखना, ठीक है, और रखना, देना, बनाना, इसका ये अर्थ होगा यहाँ पे। A bower quiet, bower means होता है एक सैडी प्लेस, एक छायादार स्थान।
और क्वाइट का मतलब क्या होता है? शांतिपूर्ण, एक शांतिपूर्ण जगह होती है। अब bower क्वाइट मतलब एक शांत छायादार स्थान फॉर अस, हमारे लिए। तो ये जो सुंदरता की वस्तु होती है वो हमारे लिए एक शांत छायादार स्थान बनाती है। And a sleep full of sweet dreams. और, और, और क्या करती है सुंदरता की वस्तु? हमें एक स्लीप देती है, नींद देती है। ठीक है, जैसे आप एक चीज़ सुंदरता की वस्तु माइंड में याद रखिए, आगे के Stanza में दिया हुआ है कि सुंदरता की वस्तु होती है जैसे एक, जैसे एक झरना है, ठीक है ना, एक झरना है, आसपास, आ, जो है पेड़ पौधे हैं और फूल है, जैसे डैफोडिल्स के फूल होते हैं। तो ये चीज़ अब एक सुंदर एक जैसे पेड़ पौधे हैं, झरना है, तो वो जगह क्या होगी, हमें एक स्लीप प्रदान करेगी, फुल ऑफ sweet dreams, यानी कि मधुर सपनों से भरी हुई। एंड हेल्थ, अच्छी हेल्थ देगी, अच्छा जो स्थान होगा या एक सुंदरता की वस्तु होगी वो हमें क्या देगी, हेल्थ देगी, स्वास्थ्य देगी। एंड और क्वाइट ब्रीदिंग, अच्छी सांस, क्वाइट मीन्स मतलब एक चैन की सांस, ये समझो। क्वाइट मतलब होता है अच्छा और ब्रीदिंग मतलब सांस, एक चैन की सांस देगी। तो इसी से संबंधित अब क्वेश्चन देखिए। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, ये टू मार्क्स का है। How is a thing of beauty a joy forever. How means कैसे, is means है, a thing of beauty एक सुंदरता की वस्तु, एक अ जॉय फॉर एवर मतलब हमेशा के लिए खुशी देती है या हमेशा के लिए खुशी देने वाली होती है। तो कैसे? तो सुंदरता की जो वस्तु है, it is a constant source of happiness. ये जो सुंदरता की वस्तु है, कांस्टेंट मीन्स हमेशा के लिए या लगातार, सोर्स मतलब स्रोत है, जो सुंदरता की वस्तु है वो किसका स्रोत है? हैप्पीनेस खुशी का, एंड प्लेजर, प्लेजर आनंद का, एंड इट्स loveliness और इसका जो, इसकी जो प्यारापन है, इसकी सुंदरता है, इंक्रीजेस बढ़ती है एवरी मोमेंट, हर क्षण, हर क्षण बढ़ती जाती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो a thing of beauty है, एक सुंदरता की वस्तु है, वो हमारे लिए एक आनंद है, आनंद देने वाली होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। What do you understand by bower. ठीक है, what do you understand, तो आप क्या समझते हो बाय bower. Bower जो शब्द है इसका क्या अर्थ होता है? तो bower क्या होता है? एक सैडी प्लेस होता है। Bower is a shady place, एक छायादार एक स्थान होता है, अंडर the tree, पेड़ के नीचे।
जो कि विच प्रोवाइड्स अस, जो हमें प्रदान करता है हेल्थ एंड हैप्पीनेस। तो हमें हेल्थ प्रदान करता है, खुशी और सॉरी स्वास्थ्य और खुशी। ये भी टू मार्क्स का है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, name the poem and the poet of the above lines. तो वो जो लाइंस हैं वो उसके पोएट का नाम बताइए और उसकी पोएम का नाम बताइए। तो ये क्वेश्चन देखिए आपको Stanza का क्वेश्चन जो है हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में, किसी भी पोएम से पूछा जा सकता है। तो आप हर एक आ, हर एक पोएम का जब भी Stanza आएगा किसी भी पोएम का, तो ये क्वेश्चन ज़रूर बनता है कि उस पोएम का नाम बताओ कि ये Stanza किस पोएम का है और उस पोएम के पोएट कौन है। तो आप हर एक जो पोएम है उनके पोएट याद कर लीजिएगा और यही तरीका होगा आंसर लिखने का। तो these lines have been taken from the poem, ये लाइन ली गई हैं फ्रॉम द पोएम। अब यहाँ पर जो भी पोएम है, जिस पोएम पोएम का Stanza है वो लिख दोगे a thing of beauty composed by. तो जो पोएम होती है वो कंपोज की जाती है, ठीक है ना, उसकी रचना की जाती है बाय जॉन कीट्स। तो ठीक है, अब ये जो पोएम है ये Stanza है, ये a thing of beauty का है और इसके पोएट हैं जॉन कीट्स। तो टू मार्क्स का क्वेश्चन ये है। सिक्स नंबर आपके कंप्लीट हो गई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए और इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।